Now I become death, the destroyer of words ये भगवान कृष्ण भगवत गीता के ग्यारवे अध्याई के पत्तिस विश लोग में अर्जुन को कहते हैं और यही सेम शब्ड दी फादर ओफ एटॉमिक बॉम्ब कहे जाने वाले जूलियस रॉबर्ट ओपन हाइमर ने भी कहा था जब उन्होंने उस विदवन्स को देखा था जो कि उनके बनाए हुए एटम बॉम से हुआ था तो आप सोच रहे होंगे कि ये में आपको क्यों बता रहा हूँ तो दरासर फेमस डिरेक्टर क्रिश्टोफर नॉलन की एक मूवी आने वाली है जिसका नाम है ओपन हाइमर ये एक बायोग्राफिकल मूवी है और इस मूवी को देखने से पहले आपका ये चीच जानन बहुत जरूरी है कि इस मूवी में है क्या और ये मूवी किस बारे में है तो वीडियो को कोई पार्ट मिस ना करते हुए वीडियो को लाश्तर जरूर देखना तो चलिए देखने है तो किस्टोफर नॉलन की ये मूवी ओपन हाइमर बेश्ट है 2005 में आई एक बुख अमेरिकन प्रोमेथियस से जिसमें जूलियस रोबर्ट ओपन हाइमर के बारे में बताया गया है ये मूवी काफी खास मानी जा रही है क्योंकि वो इंसिडेन्ट भी काफी खास था जिसने पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया था और ये मुवी फुली आएमेस केमरे से शूट की गई है और आप ये सुनकर चौक जाओगे कि इस मुवी में CGI का यूज नहीं किया गया उसकी जगा जो बॉंग वाले सीन थे उसमें असली बॉंग फोड गया है ताकि वो सीन सब को रियल फील हो लेकिन एटोमिक बॉंग नहीं वो छोटे मोटे जो बॉंग होते हैं कुछ्टोफर नॉलन को ऐसे ही इतना बड़ा डायक्टर नहीं माना जाता हूँ उनके डैडिकेशन अलग लेवल की है वो अपनी हर एक मुवी में सीन्स को ऐसे शूट करते हैं उनके शुट, उनके हर एक सीन्स को रिल होती है और यही चीज एक अग्टर और डैक्टर के अंदर जो डैडिकेशन होती है वो दिखाती है और अभी फिलांग ऑपनायमर के में अक्टर, Cillian Murphy का एक इंटर्व्यू भी बारेग हो रहा है जिसमें वो ये बताते हैं कि उन्होंने जे रोबर्ट ओपनायमर का रोल प्ले करने के लिए भगवत गीता को पढ़ा लेकिन रोबर्ट हाइमर के जिंगी में भगवत गीता का इतना बड़ा रोल कैसे है चलिए ये भी जान लेते हैं दो साल 1933 में उपनायमर ने बर्कली में संस्कीर्ट शीखी उस दौरान उनके संस्कीर्ट प्रोफेसर और्थर डवलू राइडर ने रोबर्ट को भगवत गीता पढ़ने की सला दी जिसके बाद वर्ड वर 2 के दौरान ओपनायमर को मैनहेटन प्रोग्राम के लिए एक बोंब बनाने के लिए चुना गया और उन्होंने कई मुष्खिलों के बाद अपने दिमागी जंग से लड़ने के बाद एक ऐसा बोंब बना ही लिया जो कि कई शेहरों को खत्म करने की बॉम तो बन चुका था लेकिन वक्त था इसके टैस्टिं का तो 16 जुलाई 1945 में नियू मैक्सिको में दुनिया का पहला एटम बॉम टेस्ट किया गया और ये एक्स्प्रोजन इतना बड़ा था कि इसमें 11 किलोमेटर उचा यानि 8 बुच खलीफाव जितना लंबा मश्रू क्लाउड फॉर्म हुआ था जिसमें 21 किलो टन टी एंटी जितनी एनरजी रिलीज हुई थी और इस दिरिश्ट को देखकर रॉबर्ट ओपन हैमर में भगवत गीता के ग्यारवे अध्या के बारवे श्लोप का जिक्र किया था जिसमें कहा गया है आकाश में अगर हजार सू को लिटल बॉइ नाम का एटॉमिक बॉब हिरोशिमा पर गिराया गया और उसके तीन दिन बाद 9 अगस्ट को नागसा की पर फैट में नाम का बॉब गिराया गया और इन हमलों का परिनाम यह हुआ कि महां नाम को करोड़ों लोगों की जात और इसी विद्वन्स के बाद फाइनली वर्ड वर्ड टू एंड और इस तभाए को देखकर जे रोबर्ट ओपन हैवर ने यह कहा उसके बाद उन्होंने एक इंटर्व्यू में भी पताया कि जब यूएस उन्हें बॉम बनाने के लिए बोल ला था तब उन्हें काफी जादे संकोच उनके मन में काफी स लन्ने को कहा तो ठीक उसी प्रकार ओपन हाइमर ने बखवत गीता से अपने सवालों के जवाब देखते हुए इस बॉम को बना और अगर वो ऐसा नहीं करते तो वर्ड वर्ड टू खत्म नहीं होता और उसके बाद ना जाने कितने लोगों की जान जाती है शायद इन हमलो से इनसानी सव्वेता खत्म हो सकती है लेकिन उपन हाइमर का कहना था कि उन्होंने अपना धर्म का पालन किया जैसे भगवत गीता में अर्जुन ने अपना धर्म का पालन किया अब आप मुझे बताए अगर जे रोबोर्ट उपन हाइमर की जगह आप होते तो उस वक्त आ नहीं तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर बन मिलते हैं दूसरे वीडियो में बाय